कि है कि है कि है कि हलो फ्रेंड्स वेल्कम टू एससे क्रैकर्स और इस चैनल पर फिर से आपका बहुत-बहुत स्वागत है तो इवनिंग के चार बज चुके हैं और आपको मालूम है कि अभी कौन सा क्लाश होता है तो स्टाटिक जीके का तो जल्दी जल्दी से सब लोग आ जाएए क्योंकि स्टाटिक जीके के most important questions जो है previous year से वो आने वाले है तो सब लोग जल्दी से आ जाएं तो अभी जो क्लास होता है आपका वो उसमें जो है 2012 से लेकर 2020 तक के बीच में जितने भी एक्जाम हुए है ठी देख रहे हैं और आज देखिए आज set third है first set में हम लोगों ने एक से लेकर 50 तक किया था second set में 51 से लेकर 100 और आज third set में 101 से लेकर 150 questions देखने वाले हैं और आज बहुत सारे important question है तो एक भी question को skip नहीं करना है सारे question को जो है एकदम याद करते जाना है और आपको last में देखना है कि आपके लिए ये जो set है 101 से लेकर 150 ये आपके लिए easy था moderate था या advanced था ओके अगर easy रहा तो definitely है कि आप बहुत अच्छा स्टाटिक जीके में पढ़ रहे हैं और अगर आपके लिए advance है तो अभी आपको और पढ़ने की जुरुवत है तो चलिए start करते हम लोग first question के साथ चलिए first question यहाँ पर आ चुका है important first question इंडियाज first official census operation was undertaken in which year देखिए यहाँ question में ध्यान देने वाली बात क्या है कि इंडियाज first official यहाँ official census की बात हो रही है यह कब हुई थी किस year में यहाँ पर right answer क्या हो जाएगा 1881 यहाँ पर right answer है पहली बार official अगर हम census की बात करें तो वो 1881 में ही हुआ था next question चलते हैं हम लोग और देखिए यहाँ पर मैंने 2011 census से कुछ important यहाँ पर आपके लिए देखा है जहाँ देखिए कि किस तरीके से 2011 में जो census हुआ था वहाँ पर कितने cost आये थें कितने per person cost आया था यह सब चीज़ जब आप PDF डाउनलोड करेंगे तो वहाँ से जो additional आपके लिए facts है वो मैं आपके लिए इस PDF में देता हूँ ताकि जब आप PDF डाउनलोड करें तो आपको और भी कुछ कुछ चीज मतलब पढ़ने को मिलें चलिए question number two यहाँ पर क्या है कि डैस is a cold desert lying in great हिमालिया तो यहाँ पर right answer होगा लदाख ठीक है लदाख is a cold desert lying in great हिमालिया और आप मुझे बताएंगे कि लदाख का कौन है इस वक्ट present time में गवर्णल ठीक है गवर्णर कौन है लदाख के क्या होगा इनका नाम क्या है इनका तो राधा कृष्ण माथुर जो है यह इनका नाम है यह गवर्णर है लदाख के और union territory अभी हाल में ही बना है 31st October 2019 में जो है यह union territory बना है और capital जो है इसका ले है total दो district है लदाख में नेक्स कोर्षन है कोर्षन नमबर 3rd who invented the hot air balloon गर्म हवा के गुबारों का गुबारिक आविश्कार किस ने किया राइट एंसर क्या होगा मौन्ट गॉल्फियर ब्रदर्स यहां पर राइट एंसर है मौन्ट गॉल्फियर ब्रदर्स नहीं जो है invent किया था hot air वैलूड को नेक्स कोर्षन कोर्षन नमबर 4rd group of monuments at हमपी is located in हमपी के अस्मारको के समू कहां इस्तित है भारत के किस राज्य में राइट एंसर क्या होगा यहां पर करनाटक करनाटक में है यह कोर्षन नमबर 5th देखते हैं which of the following is India's highest civilian award निम्न में से कौन सा भारत का शर्वोच्य नागरिक पुरुषकार है तो यहां पे राइट एंसर क्या होगा आपका सर्वोच्य नाग्रिक पुरुषकार कौन सा है भारत रतन है यहां पर राइट एंसर और आप अभी बताएंगे कि भारत रतन फर्स्ट टाइम कब दिया गया था और किसको दिया गया था तो first award दिया गया था 1954 में स्री राज गुपालाचारी को शर्वपली राधा कृष्णन और सीवी रमन को दिया गया था और last जो है भारत रत्र मिला है 2019 में यहां भी तीन लोग थे नाना जी देशमुक, भुपेन हजारिका और प्रणव मुखर जी नेक्स्ट कोशन दिखते हैं हम लोग कोशन नमबर 6 यहां पर correct answer क्या होने वाला है आपका तो बंगलादेश यहां पर right answer होगा कोशन नमबर 7 क्या है डैस एप्रूफ कॉंस्टिचूशनल अमेडमेंट शम्वेधानिक संसोधन को मंजोरी देता है कौन राजिसभा, ministry of defense, prime minister या से भी तो जब कॉंस्टिचूशनल अमेडमेंट की बात हो रही है तो वो एप्रूफ होता है आपका राजिसभा से ठीक है राजिसभा यहाँ पर right answer होगा अरे train चलिए next question है आपका, question number 8 में after the defeat at पलाशी, सिराजुदौला was assassinated and dash made the नवाब तो पलाशी के हार के बाद जो है सिराजुदौला की हत्या हो गए थी, उसके बाद किसको नवाब बनाए गया था battle of plassi बहुत famous battle हुआ था, कब हुआ था, 1757 में ठीक है और इसमें जो है किसकी मृत्ति हो गए थी, सिराजुदौला का, उसके बाद जो है मीर जाफर जो है यह बने थे नवाब ठीक है, next question, question number 9, सेर सा सूरी defeated which मुगल इंपेरर सेर सा सूरी ने किस मुगल समराट को हराया, वो कौन से मुगल समराट थे जिसको सेर सा सूरी ने हराया था राइट एंसर क्या होगा, हिमायू, option number 1, ठीक है, और सेर सा सूरी का जो time period था, वो 1539 से लेकर 1545 के बीच में रहा है, ओके, और उन्होंने किस dynasty का यहाँ पर रखा था, नीव, शूर dynasty का, ठीक है, शूर dynasty यहाँ पर राइट एंसर होगा, next question आपका, question number 10 है, the shape of the outer part of the year is like a, तो कान जो होता है, उसके बाहरी भाग की जो आकृती होती है, वो किस तरह की होती है, जो हमारा year होता है, उसके बाहर में जो है, किस टाइप का होता है, तो यह देखिए, इस टाइप का, ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, funnel यहाँ पर right answer है, ठीक है, funnel इस टाइप का shape बनता है, funnel यहाँ पर right answer है, next, what is formed when carbon dioxide is passed through lime water, ठीक है, carbon dioxide को passed कड़ाया जाएगा lime water से, तो क्या formed होगा, तो यहाँ पर right answer होगा, option number two, calcium carbonate, ठीक है, और इसका formula क्या होता है, CAO3, next question है, what is the largest component of lower atmosphere by total volume, तो सबसे ज्यादा किसका है, तो nitrogen का है, ठीक है, lower atmosphere में सबसे ज्यादा किसका है, nitrogen का है, आप अच्छे से जानते हैं, कि जितना भी atmosphere, बहुत सरे gases है, उसमें सबसे ज्यादा अगर percentage है, वो किसका है, nitrogen कहीं है, उसके बाद oxygen, फिर आरगन, next question है, question number 30, who discovered penicillin, तो penicillin को किसने discovered किया था, किसने खोज किया था, बहुत बार पुशा गया, यह question, sir Alexander Fleming ने किया था, next question, who has won the most number of gold medal in Olympics, तो Olympic जो होता है, हर 4-4 साल पे, ठीक है, 4 years पे होता है न, Olympic Games, तो उसमें सबसे ज्यादा, अगर हम बात करें, number of gold की, शोरन पदक की, तो वो किस player ने जीता है, तो Michael Philp, इनका नाम तो आपने सुना होगा, ठीक है, शुइमर है यह, इन्होंने अब तक 23 gold medal जीता है, 2000 से लेकर, 2016 तक यह active रहे हैं, उसमें इन्होंने 23 gold medal जीता है, और यह सबसे ज़्यादा gold medal जितने वाले player हैं, next question, gold gumbas was built in which century? तो gold gumbas जो है, यह कब बना था, किस century में? तो देखिए, यहाँ पर होगा आपका answer 17th century में, ठीक है, 1656 के time में बना था, ठीक है, 1656 के time में बना था, बर इसको consider किया जाता है, 17th century में, next question है, आपका question number 16, विश्व के सबसे व्रिद्व्यक्ति कौन है? बताइए, यह question पूछा गया है, ठीक है, shorty mezo, the world's oldest man died at the age of 146, 146 के उमर में इनकी मृत्य हुई है, यह किस country से थे? यह question, यह तो नहीं आएगा exam में 100%, क्योंकि यह पहले का, यह current affairs के time में पूछा होगा, उस समय का जो current affairs होगा, यह question नहीं आएगा, बट सोचे क्या कि, आप लोग भी देख लिजे, कौन है यह, जिनकी मृत्यू 146 years में हुई थी, और यह कहां से है, तो यह Indonesia के थे हैं, ठीक है, और यह है वो, समझे रहे हैं, यह हैं, जिनकी मृत्यू 146 केज में हुई थी, next question यहां पर है आपका, the demand for a normal good decrease with dash in consumer's income, नेखिए जो normal good है, उसका demand कब कम होगा, समझे रहे हैं, normal good, जो है, उसका demand कब कम होगा, with dash in consumer income, तो जब consumer का income decrease होगा, तो normal goods कभी जो है, वो demand decrease होगा, समझ गयें, क्योंकि आदमी के पास पैसा ही नहीं रहेगा, तो वो कैसे purchase करेगा, मान के चलिए कि आप जो है, कोई भी ले लिजए, बाटा का आप सूज पहनते हैं, ठीक है, अब आपने इसको, मान के चलिए, इसका price 1000 रुपीज है, ठीक है, और अभी आपके पास 500 रुपीज है, सिर्फ और सिर्फ, तो आप बताईए, कि आपके लिए तो ये normal goods था, ठीक है, आप इसका सूजी पहनते थे, अब क्योंकि आपके पास पैसा नहीं है, तो इसका demand normal goods का कम हो जाएगा, तो आप alternative में जाएगे, जो complementary goods होता है, ठीक है, जो 500, 400 के range में आएगा, तो वही है, कि जब इसका demand कब कम होगा, जब आदमी का, consumer का income है, वो decrease होगा, और जब consumer का income अगर increase होगा, तो अब्विस ही बात है कि normal goods का भी, जो demand है, वो increase हो जाएगा, समझ गया, next question है आपका, question number 18, novel military and air force, ये जो है, किस listed में है, union में, state में, global में, या concurrent में, नौ सेना, थल सेना और वायू सोना, भारत के समिधान में, सद्वी अनुसूची में दी गई है, ये किस में है, तो यहाँ पे आपका right answer क्या हो जाएगा, तो union list यहाँ पर correct answer होगा, ठीक है, union list में ये सब mention है, next question है आपका, कि आपको बताना है, उत्रा खंड में कितना लोग सभा seat है, parliamentary seat exam में पूछे जाते हैं, आप ये पूरा याद कर लें, जितने भी states, union territories हैं, उन सब का याद कर लेंगे, बहुत अच्छा होगा, क्योंकि इस बार भी, आप सोचे, 2020 में भी जो exam हुआ, उसमें भी पूछा, 2019 वाला exam था, उसमें भी पूछा, 2018 में उसमें भी पूछा, तो यानि कि जो कोई पूछ रहा है, और देखे, इस series का main purpose क्या था, इस series का main motive ये था, कि इसी pattern पे आपके किस तरीके से question पूछे जाते हैं, जैसे एक shift में अगर उत्राखंड का पूछा, तो दुसरे shift में हो सकता है कि उत्तर प्रदेश का पूछ दे, relate करके आप पढ़ सकते हैं, समझ गये हैं, तो यहाँ पर कितना है, 5 जो है correct answer हो जाएगा, उत्राखंड में कितना seat है अलोग सभा का, तो 5 है, तो राजिसभा का कितना है, ये भी बता दीजे, डैस, the first became the capital of a kingdom under the तुमार राजपूत, तो सर्व पर्थम तुमार राजपूतों के तहट एक राज की रजधानी बनी, वो कौन था, वो था आपका देली है, ठीक है, देली first capital था, नेक्स्ट है आपका नूर जहाँ, नूर जहाँ किस मुगल समराट की पतनी थी? नूर जहाँ जिनका जन्म कब हुआ था? 1577 में, से लेकर 1645 तक इनका रहा है, प्रियर्ट, ओके, और ये जहांगीर की वाइव थी, नेक्स्ट कोर्शन है आपका, कन्वेक्स और कन्केव मीरर, और एक्जाम्पल ओफ, तो कन्वेक्स और जो कन्केव मीरर है, ये किसका एक्जाम्पल है? यहां पर राइट एंसर क्या होगा? स्फेरिकल मीरर यहां पर आपका राइट एंसर है, नेक्स्ट कोर्शन है, वो डिस्कवर्ड एलक्रिसिटी और इन्वेंटेट दा लाइटिंग रोट और बिफोकल? तो यह किस ने डिस्कवर्ड किया था? वो डिस्कवर्ड एलक्रिसिटी? तो यहां पर बेंजामिन फ्रैंकलिन जो है, यहां पर आपका राइट एंसर हो जाएगा, नेक्स कोर्शन है आपका, Who was the architect of हिमायू टॉम? हिमायू के मखबरे का वास्तुकार कौन था? चलिए, option number 3 यहां पर हो जाएगा, ठीक है, हिमायू के मखबरे का वास्तुकार कौन था? यहां पर मिराक, मिर्जा, घ्यास जो है, यहां पर आपका correct answer है, next आपका दियावा है, देखिए, यही चीज मैंने आपको बोला था, कि कैसे यह सब series आपके लिए important है, अब उस सवक्त हम लोगों ने 146 years वाले एक वृद्ध old person को देखा था, अब दुसरे shift में क्या पूछ महिला, अब महिला के वारे में पूछ दिया, मान के चलिए कि आप बैठे हुए हैं और exam चल रहा है और आप analysis देख रहे हैं, और आपका दो तीन दें के बाद आपका exam है, मतलब आज जो paper हो रहा है, यह हो सकता है कि first shift वाला analysis देख रहे हैं और third shift में आपका paper है, तो जैसे ह नहीं अगर मान के चलिए उस समय आगर आपका old man वाला यह question आया होगा, तो आप woman वाला देख लेते कि भाई महिला कौन है, वो भी देख लेते हैं, तो ऐसे relate करके आपको पढ़ना पड़ेगा, तब जो है आप exam time में जो जिस pattern पे question आते हैं, उसका analysis करके जो है आप तो बंगला देश की सीमा किस भारतिय राज से नहीं जूरी है, तो यहाँ पर right answer क्या हो जाएगा आपका, देखिए, बंगला देश, अशाम, वेस्ट बंगाल, मिघालिया, तिर्वपूरा, मिजवरम, इन सब के साथ वो साजा करती है अपनी बॉर्डर, लेकिन यहाँ पर आप जारकन देख रहे हैं, यहाँ पर यह नहीं होगा, समझ गए, चलिए, नेक्स कोर्शन है आपके स्क्रिन पर, goods which are consumed together are called, जिन वस्तूओं का साथ साथ उप्योग किया जाता है, उन्हें क्या कहते हैं, देखे, complimentary goods हम यहाँ पर कहते हैं, अब आप देख लीजिए, मान के चलिए कि आप mall गए हुए हैं, और आपने जो है, वहाँ पर कुछ खरीदा, और सामने आपको उसी से related कुछ और आपको दिख गया, तो आप उसको भी purchase कर लेते हैं, समझ रहे हैं, गये थे लेने आप ए चीज़ को और आपने बी को भी additionally वहाँ से ले लिया, तो इसलिए जो है mall यह सब एक concept लाया गया था western में, ठीक है, तो यह बहुत successful हुआ था, ऐसे क्या होता है कि आदमी निकलता है घर से जो समान लेना है, वो समान लिया और उसके atmosphere दे दिया जाता है, बिक बजार यह सब टाइप का, तो अब क्या होता है कि लोग वहाँ पर complementary goods का बहुत जादा जो है, मतलब की खरिदाडी जादा हो जाता है, इस माध्यम से, चलिए, तो यहाँ क्या हो जाएगा, goods which are consumed together are called complementary goods, next आपका दिया वाय, a dash elects the president and the vice president and removes judges of supreme court and high court, राष्टपती और उपराष्टपती का चुनाव करती है, तता शर्वोच न्याले और उच न्याले के न्याएधिशों को पद से हटा सकती है, यह अधिकार यह power इतना भयानक वाला power किस के पास है? राइट एंसर क्या होगा यहाँ पर? लोग सभा, ठीक है? ठीक है लोग सभा के पास, next question है आपका, पृत्वी राज 3rd, देखें इनका time period कब से कब था? 1168 से लेकर 1192 तक के इनका सासन था, अब क्या है? पृत्वी राज 3rd was a best known dash ruler, कहां के सबसे प्रसिद सासक थें? पृत्वी राज 3rd, चहमान के थें? समझे? चहमान के यह प्रसिद सासक थें, अब यहाँ पर आप देख लिए, यहाँ पर क्या दियावा इनके बारे में? कि पृत्वी राज 3rd जो है, यह एक चहमान थें, जिन्होंने बाद में चोहान सासक के नाम से जाना गया, ठीक है? उसके बाद जो है, चोहान सासक के नाम से भी इनको जाना गया था, उसने दिल्ली और अजमेर के आसपास के छेतरों पर सासन किया था, ओके? इनका लोकेश गोरी थें, उसको हराया था इसने, फर्स्ट बार जब मोहमद गोरी जब हरा था, यहां कोर्शन में तो बहुत बार परे होंगे, कि मोहमद गोरी आया अटेक किया, ऐसे जीत लिया, लेकिन वहाँ पर जब किसको, उसको हार का सामना करना पर आता, मोहमद गोरी को किस से, त उसके बाद लेकिन क्या हुआ? एक साल के बाद ही 1192 में गोरी से वो हार गया और यहां उसके शासन और जीवन दोनों का अंत्र था. समझ रहे हैं? 1191 में मौहमद गोरी जो हार गया लेकिन हार के जितने वाले को ही बाजिगर गहते हैं, फिर उसने आया और उसको यहाँ पर हरा दिया और उसके बाद आके अपना गुंडागर्दी स्टार्ट नेक्स कोर्शन चलते हैं हम लोग यहाँ पर वो कौन सा लौ है मोशन ओफ प्लानेट से जुड़ा है ग्रहों की गती को नियंत्रित करने वाले नियम को क्या कहा जाता है राइट अंसर क्या होगा option номер 2 Kepler's Law जो है यहाँ पर आपका राइट अंसर हो जाएगा ठीक है Kepler's Law अब यहाँ देख लीजए Kepler's Law के बादे में दिया वाँ है खगूल विज्ञान में Kepler's के ग्रहों की गती के नियम को किस ने दिया था ये जोहानस Kepler भूबर ने दिया था ठीक है कब दिया तकिस पीयड में 1609 से लेकर 16-19 में और इन्हों ने describe किया था ठीक है orbits of a planet जो orbits होते हैं प्लानेट के वह राउन करते हैं संके ठीक है नेक्स्ट कोर्शन क्या है यहां पर नेक्स्ट है इन Microsoft Word डैस अलावस अस्टू चेंज दा कलर ऑफ सेलेक्टेट टेक्स्ट तो यह फैसलिटी किसके दोरा आती है फॉन कलर कि फॉन कलर से ओके नेक्स्ट कोर्शन है अब आप देखें यह जो आपका चल रहा है इसमें इन्वेंशन डिस्कवरे से जो है कोशन आ रहा है उसलिट यह सब टॉपिक है कि अभी भी आएगा तो आपको यह करना ही परेगा आप बचके नहीं जा सकते हैं इससे आपको करना ही परेगा तो इंसुलेन का खोज किसने किया था फेडरिक बेंटिंग यहाँ पर आपका राइट एंसर हो जागा ठीक है इन्होंने किया था नेक्स्ट है आपका धामेक स्थूप वाज बिल्ट बाइ तो धामेक स्थूप का निर्मान किस ने किया था धामेक स्थूप का निर्मान किसने किया था तो यहां पर आपका अशोख हो जाएगा ठीक है 2.49 BC के टाइम पे नेक्स्ट कोर्षन है आपका कोर्षन दियाब है विच अप दा फॉलोइंग इंडियाज हाइएस्ट अवार्ड इन सिनेमा गिवन एन्वली बाई दा गवर्मेंट आफ इंडिया फॉर लाइफ टाइम कॉंट्रिबूशन तो इंडियन सिनेमा तो भारतिये सिनेमा का सबसे उत्क्रिस्ट अगर हम बात करें सबसे ज़्यादा सरवच्च पुरुशकार का तो वो कौन सा होता है तो ये तो सब जानते हैं दादा शाहे फाल के पुरुशकार जो है ये सबसे बड़ा पुरुशकार है यहाँ पर देख लिए इससे related कुछ important है जो कि exam में question तो पूछे ही जाते हैं जैसे कि जब भी भी इसका award दिया जाता है वो award आपको याद कर लेना है किसको दिया जाता है जैसे कि आपने देखा CGL CHSL 2019 में धमाल मजाया वा था ये question कि किसको मिला है 2018 का दादा साहे फाल के पुरुशकार तो अमिताब बच्चन इसका answer होता और 2019 में किसको मिला तो आप जानते हैं इस personality को कौन है ये रजनी कांथ और जो है यहाँ आप देख लीजिए first awarded कब हुआ था 1969 में last awarded 2011 sorry 2021 यहाँ दिया है और first winner कौन थे तो देविका रानी जो है यहाँ पर आपका राइट एंसर हो जाएगा चलिए next question आपके screen पर क्या दिया हुआ है which of the following is a major river in Bangladesh which is also the main distributory of the Gangas तो बंगला देश में निम्लिखित में से कौन सी प्रमुख नदी है जो Ganga की प्रमुख शाखा नदी भी है राइट एंसर क्या होगा यहाँ पर पदम next question है आपका bankruptcy and insolvency is listed in the dash list ठीक है अब यह जो है किस list में है union state global या concurrent में दियावा है किस list में है यह तो यह आपका आजाएगा concurrent list में ठीक है अब इसके बारे में भी आप कुछ देख लीजिए एक पर quick revision कर लेते हैं तो देखिए यहाँ पर क्या दियावा है आपका तीन type के list होते है union state and concurrent union list में total 97 है state list में आपका total 61 items दिये वह है और concurrent में 52 दियावा है तो इस list से भी question पूछे जाते हैं तो इसको आप लोग देख लेंगे next है आपका in 1236 सुल्तान इलतुतमिस डॉटर डैस बिकेम सुल्तान तो 1236 में जो है इलतुतमिस की बेटी कौन थी जिन जो सुल्तान बनी तो आप जानते ही है रजिया यहाँ पर right answer होगा next question आपका क्या है महात्मा गांधी in 1990 decided to launch a nationwide सत्यागरह against the proposed तो 1990 में महात्मा गांधी ने आंदुलन के सत्यागरह किया था ठीक है किसके विरूद में यहाँ पर right answer क्या हो जागा roll it act यहाँ राइट एंसर होगा ठीक है roll it act यहाँ पर correct है next question देखते हैं हम लोग question number यहाँ पर 39 है the innermost layer is the core with a radius of about dash kilometer inner most layer की बात हो रही है यहाँ पर और उसके radius की बात हो रही है वो कितना है the innermost layer is the core with a radius of about 3500 km जो है यह इसका inner radius है ठीक है यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर figure के माद्यम से आप समझेए क्या दियावा है यहाँ पर कि यह होगे आपका देखिए data earth innermost layer ओके इसका radius के बारे में यहाँ दियावा है दो layer होते है inner outer और उसके बारे में यहाँ पर कुछ detail है यह inner के बारे में ठीक है यह कितना है इसका radius वह आपका 3500 के आसपास km नेक्स्ट कोशन क्या है आपका bryophytes are also called dash of the plant kingdom तो bryophytes को जो है और क्या कहा जाता है plant kingdom की बात करें तो amphibians कहा जाता है ठीक है next question आपका क्या दियावा है next question है आपका dash are designed to read and interpret HTML तो यहां पर क्या होगा इंटरनेट ब्राउजर ठीक है इंटरनेट ब्राउजर को ही इस टैप से डिजाइन किया जाता है ताकि वो रीड करें और HTML पर काम करें ठीक है ऐसा सॉट्वेर प्रोग्राम है नेक्स्ट कोर्शन है आपका कोर्शन नमबर 42 कि इनवेंटेड धरमस फ्लास्क थरमस फ्लास्क का अविस्कार किस ने किया तो इसका अविस्कार किया था जेम्स डेवर ने नेक्स्ट कोशन दिया है नेपाल ड़स नॉट सेयर इस बॉर्डर विथ विछ इंडियन स्टेट्स तो नेपाल अपनी सीमा किस भारतिय राज से साजा नहीं करती है देखिए नेपाल के साथ कौन को साजा करता है बिहार तो है ही उत्तर प्रदेश आपका है ही उत्तरा खंड भी है, वेस्ट बंगाल है, शिक्किम है ठीक है, ये ऐसे स्टेट हैं, जो कि निपाल के साथ बॉर्डर साजा करते हैं तो एक रह कौन सा गया आपका यहाँ पर हरियाना, ठीक है तो हरियाना यहाँ पर नहीं होगा Next question है आपका, question number 44 Reserve Bank of India ये किस list में है, Reserve Bank of India देख रहे हैं, एक shift में list से पूछा तो इस type के कितने question exam में पूछे गए है बस आप देखते जाए कि pattern क्या है, ऐसे सिखा तो ये वाला 1000 अगर आप पूरा कर लेंगे class तो फिर आप अराम से अच्छा performance कर सकते हैं क्योंकि सिफ आप भी इतना ही थोरी न परेंगे आप घर पर जाएंगे तो self study में आप क्या परेंगे आज ये reserve list परेंगे क्योंकि यहां से question पूछा गया जो भी list आपका है state, union, concurrent फिर आपको topic मिल गया, invention and discoveries का आप वहां से पर लेंगे तो आपको फिर पाल लिया, mandatory seat है, कितना कितना seat है किसमे तो ये सब जो topic आपको मिल रहा है तो उसको आप खुद से भी complete करते जाएंगे और जो additional question आ रहे हैं उसको आप कहीं पर note down कर लेंगे या उसको आप सिर्फ revise करेंगे ओके next question क्या है, question number 45 शेर खान defeated Dash at Chawsa and Canoze forcing him to fly to Iran तो शेर खान ने Dash को Chawsa और Canoze में हरा कर उसे इरान की और भागने के लिए बात दिखिया किसको बात दिखिया था शेर सासुरी ने शेर खान जो है सेर सासुरी का दुसरा नाम है सेर खान also known as सेर सासुरी जिसने हिमाईयो को ही हराय था ठीक है, बिचारा ना हार था ने इतना question कुछा जाता next question around how much percent of earth surface is covered with water तो कितना percent जो है water मौजूद है भूप्रिष्ट का कितने प्रतिसद भाग जल से आवरित है आवरित है तो आपका 70 to 80 percent यहाँ पर राइट एंसर हो जाएगा ठीक है mostly जो है 71 percent के आसपास है next question है आपका यहाँ question क्या है यहाँ पर फिर आपके लिए कुछ important यह सब आपको जो दे रहे हैं यह सब PDF के लिए है ठीक है PDF वाले को अराम से यहाँ पढ़ेंगे 70 percent देख रहे है water है चलिए अब यहाँ पर क्या है आपका neon का खुज किस ने किया था who discovered neon चलिए यहाँ पर right answer क्या हो जाएगा option number 3 यहाँ पर correct हो जाएगा ठीक है option number 3 आपका correct है Morris M. Travers और William Ram से next question क्याँ आपका गोल गुम्बज is located in कहाँ है गोल गुम्बज right answer आपका होगा करनाटक में है ठीक है चलिए अब आप बताईए Odisha में कितना parliamentary seat है देख भीए Odisha का parliamentary seat कितना है लोग सबा seat कितना है यहाँ पर option number 3 यहाँ correct है total 10 यहाँ पर आपके लोग सबा seat है लोग सबा seat कितने है आपके sorry राज सबा के बात हो रहे है वही तो लोग सबा seat तो 21 है ना राज सबा seat के बारे में बात हो रही है यहाँ पर राज सबा में कितना है यहाँ पर तो 10 यहाँ पर correct हो जाएगा लोग सबा में कितना है total seat अब ये भी ध्यान देने वाली बात है question देखें अभी जैसे कि यहां पर राज सभा के बारे में पूछ रहा है और ध्यान क्या है लोक सभा का तो यहीं होता जहां मतलब साफधानी हटी दुर घटना घटी अभी तो गलत करके चले आते हैं लेकिन अच्छा वाकिया option में 21 नह जो है यह राज सभा है और 21 आपका लोक सभा है गनेशी लाल गवर्नर है और नविन पतनायक सीम है और आज का हमारा last question है यहाँ पर मुर्सित कुली खान अलवर्दी खान और सिराजु दौला यह सभी कहां के नवाप थे हैं तो यह सब नवाप थे कहां के बंगाल के ठीक ह आज हम लोगों ने 101 से लेकर 150 questions तक जो है discuss किया है very very important series है इसको skip नहीं करना है और इससे related जो भी topics हो रहे हैं उन सबको आप cover करते जाएए समझ गया है बाकी आपको जितना previous year का जो एक question है static का उससे आपको आपका practice करवाना यह मेरी responsibility है तो यह मैं कर रहा हूं और आपकी responsibility ह है कि आप इन topics को खुद से भी बहुत अच्छे तरीके से करें तभी जाकर यह सब efforts जो है किसमें convert होगा अच्छे score में और selection में आपका यह convert होगा समझ गया है तो उमीद है कि आप वापस से कल आएंगे कितने बजे 4 o clock जहां पर हम लोग 151 से लेकर 200 questions को discuss करने वाले हैं तो 9 बजे अपने दंगल के class में तब तक के लिए all the best